Hello friends, welcome to Radha kitchen Tadka. आज हम बनाएंगे sabudana के papad.
आवाज़ कम।
सिर्फ एक कटोरी sabudana से ढेर सारे sabudana के papad बनाकर तैयार करेंगे, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं, क्योंकि अब नवरात्रि व्रत आ रहे हैं, उसके लिए ये रेसिपी बेस्ट है। यहाँ पर इस कटोरी से मैंने नाप कर एक कटोरी sabudana भिगो दिया था दो से तीन घंटे के लिए। अभी ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और इसे हम मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। अच्छी तरह से इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, डाल दिया है मैंने sabudana को मिक्सी के जार में, और जार आपको थोड़ा बड़ा लेना पड़ेगा क्योंकि अभी इसके अंदर हम डालेंगे पानी। जिस कटोरी से नाप कर मैंने sabudana लिया था उसी कटोरी से नाप कर एक कटोरी पानी डाल दिया है। इसका बना लिया है बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट। हल्के हल्के से चंक्स दिखाई देंगे आपको sabudana के, इससे आपके papad में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट है। अगर थोड़ा बहुत चंक्स दिखाई भी दे रहा है तो अभी इसे पकाएंगे, उससे वो बिल्कुल स्मूथ बनकर तैयार हो जाएगा। इसे डाल लेंगे किसी भी बड़े बर्तन में, इसे हमें पकाना है। अभी डालने के बाद जिस कटोरी से हमने sabudana लिया था उसी कटोरी से एक कटोरी पानी डाल दिया था sabudana पीसते समय, और अभी इसके अंदर चार कटोरी पानी और डालेंगे sabudana को पकाने के लिए। ये दो, तीन और ये चार। एक कटोरी मैं पहले डाल चुकी हूँ। टोटल आपको पाँच कटोरी इसके अंदर पानी डालना है एक कटोरी sabudana के लिए। जिस भी बर्तन से आप नाप लेंगे पानी भी आपको उसी बर्तन से डालना है। बिल्कुल परफेक्ट आपको papad बनाने हैं तो आपको सही नाप तोल के साथ बनाने पड़ेंगे। इससे आपके papad बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। अक्सर शिकायत होती है कि हमारे papad सूखते समय फट गए, बिल्कुल भी नहीं फटेंगे अगर आप इस तरह से papad बनाएंगे। वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए, एक भी स्टेप छूटना नहीं चाहिए, बिल्कुल पूरा देखेंगे, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल परफेक्ट papad बनकर तैयार होंगे। आधा चम्मच डाल दिया मैंने सेंधा नमक, क्योंकि ये व्रत के लिए बना रहे हैं हम, व्रत में खाने के लिए। sabudana व्रत में खाया जाता है और सेंधा नमक भी खाया जाता है। अगर आप बिना व्रत में बना रहे हैं तो इसके अंदर चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, और अगर व्रत के अंदर आप काली मिर्च खाते हैं तो आप इसके अंदर हल्की दरदरी कूट कर काली मिर्च भी डाल सकते हैं। जैसा भी आप व्रत में खाते हैं उसी अनुसार आप बनाकर रख सकते हैं। इसे आप एक बार बना लेंगे तो आप इसे महीने भर, छः महीने के लिए भी स्टोर कर कर रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। इसे लगातार चलाते रहना है ताकि जो हमने sabudana डाला है वो हमारे बर्तन से चिपके ना। इसके लिए आपको लगातार चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर। इसे टोटल सात से आठ मिनट लग जाएंगे पकने में।
अभी इसे लगातार चलाते रहेंगे। और फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से एक छोटी सी विनती है, अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब करके रखा है तो आपका दिल से धन्यवाद। अभी मुझे चार से पाँच मिनट हो गए हैं इसे पकाते हुए। देखिए हल्का ट्रांसपेरेंट आपको दिखाई देना स्टार्ट हो गया है और अभी इसके अंदर बॉयल आ गया है। चार से पाँच मिनट के अंदर इसके अंदर बॉयल आ जाता है। अभी इसके अंदर बॉयल आ गया है। बॉयल आने के दो से तीन मिनट तक आपको इसे और पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। इससे पहले आप मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पका सकते हैं। बॉयल आने के बाद इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। टोटल सात से आठ मिनट लग जाते हैं इसे पकने में। बिल्कुल अच्छी तरह से इसे पका लेंगे। बॉयल आने के दो से तीन मिनट तक इसे और पकाना है। इसी से हमारे papad बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। अगर आपने अच्छे से नहीं पकाया तो आपके papad जब सूखेंगे तो फट सकते हैं। आप बिल्कुल अच्छी तरह से इसे पकाएंगे, सारे स्टेप फॉलो करेंगे तो आपके papad बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और बहुत ही अच्छे ट्रांसपेरेंट से बनकर तैयार होंगे। टोटल आठ मिनट हो गए हैं पकाते हुए। गैस को ऑफ कर दिया है अभी मैंने। इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद इसे फैलाएंगे papad बनाने के लिए। देखिए हल्का ठंडा होने देंगे, इसके बाद इसे फैलाएंगे। यहाँ पर मैंने प्लास्टिक की सीट ली है। प्लास्टिक की सीट आपको मोटी लेनी है, अगर ज़्यादा पतली सीट ली तो ये अच्छी तरह से फैलेंगे नहीं। थोड़ी मोटी आपको सीट लेनी है और उसके ऊपर ऐसे राउंड राउंड कर कर फैला देंगे। अगर आपको लग रहा है आपका बैटर ज़्यादा पतला है तो वो इसलिए क्योंकि गर्म है। हल्का सा उसे और ठंडा कर लेंगे तो वो अच्छे से हैंडल हो पाएगा। अभी थोड़ा गर्म होगा तो थोड़ा ज़्यादा लिक्विडिटी दिखाई देगा, ज़्यादा फैलेगा। इसके लिए आप थोड़ा सा ठंडा कर लें, फिर उसके बाद इसे फैलाएं। इसी तरह से सारे ही papad को फैला लेंगे, बना लेंगे। और ये प्रोसेस कर रही हूँ मैं शाम को। इसे फैन की हवा के अंदर ही सुखा लेंगे। रात भर में इतने ड्राई हो गए थे ये, बहुत ही अच्छी तरह से सूख गए थे ये। और पूरी रात इसे फैन के नीचे रखेंगे ना, सुबह बिल्कुल हल्का सा ही मॉइस्चर रहेगा, बाकी सूख कर तैयार हो जाएंगे। अभी रात का समय है, मैंने सारे ही फैला दिए हैं। और ये मॉर्निंग का है, देखिए मॉर्निंग में बिल्कुल अच्छी तरह से ये सूख गए थे, सारे ही papad ट्रांसपेरेंट हो गए थे। और बहुत ही ये देखिए कितने सूखे हुए अपने आप ही हट गए थे ये इस प्लास्टिक की सीट से। और दो घंटे के लिए धूप में अच्छे से सुखा दिए थे। अगर आपको ज़्यादा लंबे समय तक स्टोर करने हैं तो पूरा दिन धूप दिखा सकते हैं आप।
देख दीजिए।
बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है।
बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए थे। इतने खस्ता, इतने मुंह में घुल जाने वाले पापड़ बनकर तैयार हुए थे। हमने इसके अंदर ना पापड़ खार डाला है, ना सोडा डाला है, मीठा सोडा कुछ भी नहीं डाला है, फिर भी बहुत ही अच्छे पापड़ बनकर तैयार हुए थे। अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। एक बारी धुआंधार आपको ऑयल को गर्म करना है, उसके बाद लो फ्लेम पर कर लेंगे। जैसे ही पापड़ डालेंगे बहुत अच्छे से फूल कर आएगा। अपने साइज से दो से तीन गुना बड़ा हो जाता है ये पापड़। इतना अच्छा बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल दूध के जैसे सफ़ेद पापड़ बनकर तैयार होंगे। इतने टेस्टी हैं, आप व्रत में भी खा सकते हैं, बिना व्रत में भी इसे खा सकते हैं। बनाकर रख लीजिए, जब आपका मन करे कुछ नमकीन खाने का तो ये आप पापड़ बनाकर फ्राई कर कर इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल सफ़ेद आपके पापड़ बनकर तैयार होते हैं, बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। एक बार बनाकर रख लीजिए, साल भर तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। जब आपका मन करे आप इसे फ्राई कीजिए और खाइए। और ये देखिए मैंने बहुत थोड़े से ही पापड़ फ्राई किए हैं, फिर भी पूरी प्लेट भर गई है। और देखिए कितने क्रंची है, ये देखिए बहुत ही क्रंची बनकर तैयार हुए हैं। सॉफ्ट इतने हैं, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं, दूध जैसे सफ़ेद। I hope recipe बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching.